हेलो स्टूडेंट, मैं Ram Kumar Bind Harihar Singh public school की तरफ से अपने इस सातवें वीडियो में आपका स्वागत करता हूं। जैसा कि इसमें मैं आप लोगों को 1.2 का एग्जाम्पल, वन, 1.2 का एग्जाम्पल बता रहा था और एग्जाम्पल 5 हमने बताया था। इसमें एग्जाम्पल 6 और एग्जाम्पल 7 मैं आज आप लोगों को बताऊंगा। तो एग्जाम्पल जो 6 है और जो 7 है, इसमें एच सी एफ और L C M, H C F और तथा एल सी एम क्या है ये जानिए। एच सी एफ का पूरा नाम क्या होता है? हाईएस्ट कॉमन फैक्टर होता है। और एल सी एम का पूरा नाम क्या होता है? लोएस्ट कॉमन मल्टीपल होता है, लोएस्ट कॉमन मल्टीपल। इसमें उदाहरण नंबर 6 क्या है पहले ये जानिएगा। उदाहरण नंबर 6 बताने से पहले कुछ एल सी एम और एच सी एफ के रूल बता दे रहा हूँ मैं। जैसे ध्यान दीजिए कुछ चीज़ों पर, जैसे कि मान लीजिए जैसे कोई दो नंबर दिया गया हो, जैसे हमारा कोई दो नंबर दिया गया हो और उसका कहे क्या कि एच सी एफ और एल सी एम निकालिए। तो जैसे मान लीजिए आपका दो नंबर है, पहला हम मान ले रहे हैं हमारा कितना है, 10 है, तथा दूसरा नंबर क्या हमारा है, 15 है। और इसका हमके हम, हम इसका हमको क्या निकालना है, निकालना है एच सी एफ निकालना है, एच सी एफ। अभी मैं आप लोगों को सिंपल एक इसी तरह एक बेस बता रहा हूँ, कोई एक्सरसाइज पे नहीं बता रहा हूँ और ना एग्जांपल बता रहा हूँ, केवल एक तरीका बता रहा हूँ कि एल सी एम और एच सी एफ कैसे फाइंड करते हैं। ठीक है, एल सी एम, ठीक है, एल सी एम और एच सी एफ कैसे फाइंड करते हैं। जैसे आपका दो नंबर दिया गया, उस पहले आपको कहे क्या एच सी एफ ज्ञात कीजिए। तो पहले करिए क्या, आप ये जो 10 दिया गया है इसका आप फैक्टर का डालिए। 10 का फैक्टर कितना होता है, गुणनखंड, 10 का गुणनखंड कितना होता है, 2 गुणे इसे 5 लिख सकते हैं। यहाँ आप लोग को समझ में आ गया। तथा अब ये 15 का गुणनखंड कितना होगा, 3 गुणे इसे 5 लिख सकते हैं। यहाँ तक समझ में आ गया आप लोगों को। अब हमको क्या निकालना है, 10 तथा 15 का एच सी एफ फाइंड करना है, एच सी एफ फाइंड करना है। तो लिखेंगे क्या, एच सी एफ एच सी एफ यानी टेन कामा फिफ्टीन का एच सी एफ कितना आएगा आपका? एच सी एफ निकालने के लिए करेंगे क्या इसमें? इन दोनों नंबरों में उसका फैक्टर करने के बाद जो कॉमन वैल्यू होती है, यानी जो एक ही जैसा नंबर मिलता हो वही हम वैल्यू लिख लेंगे, उसको कॉमन कर लेंगे, वही हमारा क्या कहलाता है, एच सी एफ कहलाता है। जैसे इन दोनों में, इन दोनों के फैक्टर में क्या हमारा मिल रहा है, एक ही जैसा। कॉमन क्या है, कॉमन होने का मतलब एक ही जैसा होना चाहिए वो नंबर। ये फाइव फाइव हमारा मिल रहा है, ये फाइव मिल गया, इसको हमने लिख लिया, यही हमारा क्या कहलाएगा, एच सी एफ कहलाएगा। एल सी एम क्या कहलाएगा, L C M, L C M क्या होता है ये ध्यान दीजिए, यानी टेन और फिफ्टीन का L C M, sorry ten और फिफ्टीन का एल सी एम क्या आएगा। एल सी एम कैसे ज्ञात करते हैं, पहले जो नंबर हमारा कॉमन होता है उसको लिखा जाता है, बाकी बचे हुए नंबर को हम क्या करते हैं उसी तरह लिख देते हैं। जैसे कहने का मतलब पहले हमारा क्या मिल रहा है, फाइव मिल रहा है, फिर इंटू क्या नहीं मिल रहा है, अब जो नहीं मिलता है उसको हम लोग लेते हैं। क्या हमारा नहीं मिल रहा है, टू और थ्री नहीं मिल रहा है। अब इसका क्या करिए, आप सीधा सीधा मल्टीप्लाई कर दीजिए, तीन दूनी छः हो जाएगा, छः पंजे तीस हो जाएगा आपका, यही आपका क्या कहलाएगा, एलसीएम कहलाएगा। ये हो गया आपका बेसिक, ठीक है। अब एलसीएम और एचसीएफ निकालना आप अच्छी तरह से जान गए होंगे। आइए देखते हैं example number six. Example number six क्या है इसका, देखिए कह रहा है कि संख्याओं, संख्याओं छः और बीस के अभाज्य, बीस के अभाज्य गुणनखंड विधि से, गुणनखंड विधि से एचसीएफ तथा एलसीएम ज्ञात कीजिए। चलिए आइए करते हैं हल इसको। हम ये सिक्स का गुणनखंड क्या होता है, टू गुणे थ्री होता है, तथा ट्वेंटी का गुणनखंड क्या होता है, दो, टू गुणे टू गुणे फाइव होता है। ये हो गया इसका गुणनखंड हो गया। अब इस, इसका एचसीएफ निकालेंगे, हमने कहा था एचसीएफ निकालेंगे, जो दोनों गुणनखंडों में जो कॉमन होता है वही हमारा क्या कहलाता है, एचसीएफ कहलाता है। तो इन दोनों में कॉमन क्या है, यहाँ दो है, यहाँ दो है, एक ही, एक ही बार कॉमन हो रहा है दो, तो दो ले लेंगे, ये हमारा क्या हो जाएगा, एचसीएफ आ जाएगा। तथा एलसीएम निकालते हैं। एलसीएम हमने क्या कहा था, पहले जो कॉमन होता है उसको लिखा जाता है, बाकी बचे हुए नंबर को हम क्या करते हैं उसी तरह उसके साथ लिख देते हैं। चलिए आइए, पहले दोनों में क्या कॉमन हो रहा है, दो कॉमन हो रहा है, हमने दो लिख दिया, बाकी बचे दोनों में कितने नंबर, इसमें दो एक्स्ट्रा था इसलिए लिखा गया, इसमें तीन था तीन लिखा गया, और फाइव था फाइव लिख दिया गया। अब इसका हम मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, हम्म, पाँच पाँच ये पंद्रह पंद्रह दूनी तीस तीस दूनी साठ, ये आ जाएगा। ये आपका क्या कहलाएगा? एलसीएम कहलाएगा। इसी प्रकार आइए उदाहरण नंबर सेवन देखते हैं। उदाहरण नंबर सेवन क्या है? अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा ये दिया गया है 96 और 404 दिया गया है, यानी 404 दिया गया है का एचसीएफ ज्ञात कीजिए और फिर इनका एलसीएम ज्ञात कीजिए, यानी इन दोनों का क्या, फिर वही चीज़ें हमको निकालना है। ये छियानवे का फैक्टर कितना होगा? दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो गुणे गुणे तीन होगा। इसका कितना होगा? ये होगा हमारा चार सौ चार का गुणनखंड क्या होगा? दो गुणे दो गुणे गुणे एक सौ एक होगा। एच सी एफ इसका निकालेंगे। एच सी एफ इन दोनों में कॉमन कितना हो रहा है? एक बार दो बार यहाँ दो कॉमन हो रहा है, एक बार ये दो को मिल गया, ये एक बार ये दोनों मिल गया, ये कॉमन हो गया और बाकी टर्म नहीं मिल रहे हैं इसलिए उसको छोड़ देंगे। तो ये दो गुणे दो, ये हमारा चार हो गया, ये हमारा क्या आ गया? एच सी एफ आ गया। तथा एल सी एम क्या आएगा? एल सी एम करते क्या हैं? एल सी एम ज्ञात करने के लिए क्या होता है फार्मूला, ध्यान दीजिएगा। L C M equal to होता है दोनों नंबर का गुणनफल बटे होता है एच सी एफ, दोनों नंबर का गुणनफल बटे क्या होता है हमारा एच सी एफ होता है। दोनों नंबर का गुणनफल क्या है हमारा? दोनों नंबर का गुणनफल मतलब 96 गुणे 404 यानी छियानवे गुणे चार सौ चार है। और इसका एच सी एफ कितना आया है? इसका एच सी एफ कितना है हमारा? फोर आया है, ठीक है। इसका एच सी एफ फोर आया है तो करेंगे क्या, सॉरी इसका एच सी एफ कितना है? फोर आया। अब यहाँ पर छियानवे गुणे चार सौ चार बटे चार करेंगे, चार से भाग देंगे तो आपका चौबीस गुणे चार सौ चार आ जाएगा। इन दोनों का गुणा करेंगे तो ये आपका आ जाएगा नौ हज़ार छः सौ छियानवे आ जाएगा। ये आपका क्या आ गया? एल सी एम आ गया। अब ये उदाहरण समाप्त हो गया है। अब मैं अपने इस नौवें वीडियो में आप लोगों को एक्सरसाइज सॉल्व कराऊंगा, 1.2 का एक्सरसाइज सॉल्व कराऊंगा। ये उदाहरण हमारा क्या हो गया? क्लोज हो गया। तो इसके आगे मैं नौवें वीडियो को जल्द से जल्द आपके बीच प्रोवाइड करूंगा। धन्यवाद।